Hello and welcome to Deepmala Entertainment. Well friends, Ali Goni को आया है निकी तंबोली पर बहुत ज़्यादा गुस्सा और उन्होंने निकाला भी है और इसके पहले भी वो एक बार ऐसा कर चुके हैं एंड एक बार फिर ऐसा उन्होंने किया है और लगता है वो पूरा सीज़न ये करते हुए नज़र आएंगे जब तक जैस्मीन भसीन अंदर रहेंगे। ऑफ कोर्स जो हैं बहुत दिल अजीज़ हैं जैस्मीन भसीन एंड दोनों के जो रिलेशनशिप्स हैं, दोनों रिलेशनशिप में हैं, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड हैं। हालांकि वो रिश्ते को नकारते आए हैं, लेकिन अब साफ पता चलता है कि उनका रिश्ता बहुत क्लियर है, बहुत अच्छा है, क्योंकि अली गोनी समय समय पर बाहर से याद कर रहे हैं, जैस्मीन को ट्वीट कर रहे हैं एंड उनके सपोर्ट में आकर भी ट्वीट करते हैं। और आज उन्होंने एक ट्वीट किया, उसमें लिखा the way Sidharth was boosting Jasmine in the task, love it. अपनी लड़की शेरनी है एंड ये साइड बाहर आनी बहुत इंपॉर्टेंट थी। जी हाँ, SidharthShukla को thanks कहा है एंड उसके बाद my strong girl शेरनी बनता भी है, क्योंकि जिस तरह से जैस्मीन भसीन ने कल टास्क किया वो ऑसम था। इतने लड़के मिलकर भी जैस्मीन भसीन से मिट्टी नहीं छुड़वा पाए, मिट्टी वाली कार्पेट नहीं छुड़वा पाए, ये बहुत बड़ी बात है। एंड इसके अलावा उन्होंने अली अली गोनी ने जो है निकी तंबोली की बोली भी बंद की है और कहा है सॉरी बहन, लास्ट एक ट्वीट में तुम्हें सेल्फ रिस्पेक्ट रखने को बोला था क्योंकि तुम में रिस्पेक्ट नाम की चीज़ ही नहीं है। लग ही रहा था एक दिन मुंह खोलोगी और गटर निकालोगी, और वही हुआ। Hashtag Nikki Tamboli, hashtag Jasmine Bhasin, can feel you. तो इस तरह से जो है अपना गुस्सा दिखाते हुए नज़र आए हैं अली गोनी, क्योंकि बायस्ड बायस्ड का आरोप जैसा कि जैस्मीन भसीन ने भी लगाया था और आज पवित्रा की टीम जीतने के बाद एक बार फिर जैस्मीन भसीन ये आरोप लगाती हुई आपको दिखेंगी। आपको इनफैक्ट देख चुके होंगे BiggBoss, तो आपने देख ही लिया होगा कि जैस्मीन भसीन ने फिर बायस्ड कहा है निकी तंबोली को, और इन्हीं सब चीज़ों को लेकर, क्योंकि जब छीना झपटी चल रही थी ये सब, तो निकी तंबोली बीच में उस हद तक नहीं आई और टास्क को नहीं रुकवाया जिस तरह से एक संचालक को रुकवाना चाहिए था। एंड इस दौरान जैस्मीन को हर्ट भी हो सकता था, चोट भी आ सकती थी और वो इस चीज़ पर अली गोनी बहुत ज़्यादा नाराज़ हुए। वेल, आपको क्या लगा ये देखकर और आप क्या कहना चाहते हैं कॉमेंट करके बताइए। वीडियो को कीजिए लाइक, चैनल को कीजिए सब्सक्राइब BiggBoss SidNaaz से जुड़ी खबरों को आगे भी देखने के लिए। Till then bye bye, love you all.